Hello everyone, welcome back to our YouTube channel newTURN. I hope आप सब सेफ होंगे और आप लोगों ने CAP ROUND 2 की पूरी प्रेपरेशन कर ली होगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम यहाँ पे आपको सारी information regarding CAP rounds, MHTCET, आपका सिलेबस वगैरह सब कुछ कंप्लीट काउंसलिंग आपकी करवा के देते हैं। और जो भी अपडेट होती है हम तुरंत अपने चैनल पर रिलीज़ करते हैं और आपको सबसे सिंप्लीफाइड और इजी मैनर में समझाते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो यार। जैसे कि आप सब लोगों को पता ही है कि आपका अभी CAP ROUND 2 के लिए आपको OPTION FORM भरना है, ये आपका लास्ट CAP ROUND है, तो ये आपके लिए सबसे क्रूशियल होने वाला है। तो आज के वीडियो में हम CAP ROUND 2 के बारे में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने वाले हैं, क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए, और एंड में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाली हूँ जो कि बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और एक एक चीज़ अच्छे से समझिए। तो मेरे सामने यहाँ पे CAP ROUND 1 का एक OPTION FORM है, ठीक है। ये मैंने एक एग्जाम्पल के तौर में लिया है, तो इसको समझते हैं पहले। तो मैंने पहले स्टार्टिंग में कुछ अच्छे कॉलेजेस डाले जो महाराष्ट्र के टॉप कॉलेजेस होते हैं, C O A P, V J T I, P I C T, Walchand, B I T वगैरह, ठीक है। इसके आपको जो कुछ ब्रांच, ब्रांचेस चाहिए या सारी ब्रांचेस मेरे हिसाब से तो आपको डाल देनी चाहिए स्टार्टिंग में। उसके बाद मेरे को जो कुछ कॉलेजेस चाहिए थे वो मैंने भर दिए। तो ये मेरी टोटल 13 कॉलेजेस की लिस्ट है, ठीक है। अब CAP ROUND 1 होने के बाद मेरे को क्या हुआ कि मेरा A I S S M S हो गया, यानी कि मेरा 10वें नंबर का कॉलेज लग गया मुझे, ठीक है। तो अब क्या करना है, अब जब आप CAP ROUND 2 का OPTION FORM भरोगे तो आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है, यानी कि यहाँ पे मुझे A I S S M S allot हुआ है, उसके नीचे के जितने भी कॉलेजेस थे मेरे को नहीं, फिर से सुनिए, मेरे को नहीं भरना है CAP ROUND 2 में, ठीक है। आपके लिए वो सारे के सारे उसके नीचे के कॉलेजेस क्रॉस आउट हो जाएंगे। इस केस में आपके देखिए 3 कॉलेजेस क्रॉस आउट हो चुके। अब CAP ROUND 2 में क्या होगा, जो कॉलेज अलॉट हो चुका है वो आपकी लिस्ट के एकदम नीचे चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए रेड में मैंने A I S S M S लिखा है, ये कॉलेज मुझे अलॉट हो चुका है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, A I S S M S के ऊपर जितने भी कॉलेजेस थे मेरे प्रीवियस स्लाइड में देखा होगा आपने, मैंने वो सारे भर दिए। और मेरे को अगर कोई और जो कि A I S S M S से अच्छे कॉलेजेस है, ये चीज़ सुनिए, A I S S M S से अच्छे कॉलेजेस आपको भरने हैं ऊपर, ठीक है। उससे ख़राब कॉलेजेस आपने भरे या उनसे कम मार्क्स जिन कॉलेजेस को चाहिए वो भरा, तो आपको वो सीट मिल जाएगी CAP ROUND 2 में, और फिर आपका A I S S M S जो कि उनसे बेटर कॉलेज था वो भी चला जाएगा। ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है, ठीक है। तो मैं A I S S M S से जो अच्छे कॉलेजेस हैं वो मैंने भरे हैं, Cummins, V I I T के, जिसमें ये सब एग्जाम्पल के तौर में, लेकिन आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट समझना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने येलो में जो कॉलेजेस डिनोट किए हैं वो मैंने ऊपर भर दिए, ठीक है। ये कॉलेजेस आप रैंकिंग में मत जाइएगा, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है आपके लिए, ओके।
इस प्रकार में आपको CAP ROUND 2 के लिए OPTION FORM भरना है। एक और बार देख लेते हैं हम। आपको सबसे पहले टॉप के कॉलेजेस डालने हैं, ठीक है। जो भी टॉप के कॉलेजेस हैं महाराष्ट्र के वो सब डालने हैं। उनकी पहले सी एस डाल दो, फिर उनकी I T डाल दो, फिर उनके बाकी नीचे के ब्रांचेस डाल दो, अगर आपको वो ब्रांच चाहिए तो ही, ठीक है। ऐसा नहीं कि मेरे को मैकेनिकल नहीं चाहिए फिर भी मैं मैकेनिकल भर रही हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके CAP ROUND 1 में जो भी कॉलेजेस अलॉट हो चुका था आपको उसके ऊपर के कॉलेजेस भरने हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरे को 10th college A I S S M S हुआ था तो मैंने उसके ऊपर के कॉलेजेस भर दिए। और आपको बाकी और कौन से कौन से कॉलेजेस भरने हैं जो कि आपके अलॉटेड कॉलेज से ज़्यादा अच्छे हैं, वो सारे आपको यहाँ पे भरने हैं। ये चीज़ प्लीज़ ध्यान रखिए कि अगर आपने अलॉटेड से ख़राब कॉलेजेस भरे तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, ठीक है। और एक बार आप OPTION FORM भर के सबमिट कर देते हो तो फिर आप कुछ कर नहीं पाओगे, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान से करिए ये सब चीज़ें। अब मैंने ये चीज़ें आपको कल के वीडियो में भी बताई थी, बट मैं फिर से बता रही हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने राउंड 1 में नॉट फ्रीज़ किया था और राउंड 2 में आप बेटर कॉलेज के लिए, बेटरमेंट के लिए जाते हो, लेकिन आपको कॉलेज नहीं अलॉट होता है, तो आपका कॉलेज जो आपको राउंड 1 में मिला था आप वो ले सकते हो। और जिन बच्चों को कुछ भी ना मिले CAP ROUND 2 में, उनकी जो सीट उनको राउंड 1 में मिली थी वो उनके पास रहेगी। ये बच्चों को काफ़ी डाउट रहता है, इसलिए मैं बार बार वीडियो में बताती जा रही हूँ आपको, ठीक है। अब जो मैंने आपको अपडेट बोली थी कि मैं आपको एंड में बताऊंगी वो ये है। बहुत सारे बच्चों का ये डाउट आ रहा था मुझे कि हमने पहले तो ओपन भर दिया था क्योंकि हमारे पास कुछ नहीं था सर्टिफिकेट वगैरह, लेकिन अब मुझे ओबीसी या S C S T category से बैठना है तो मैं बैठ सकता हूँ क्या? तो आप नहीं बैठ सकते हो। अगर आपने रिसिप्ट भरी थी, अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म में रिसीप्ट सबमिट की है आपकी क्या कास्ट वैलिडिटी की, तो ही आप सर्टिफिकेट उसका सबमिट कर सकते हो बिफोर, मतलब जब तक कि CAP ROUND 2 है आपका तब तक, ठीक है। जिन बच्चों ने रिसीप्ट नहीं सबमिट की थी वो नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियो को, आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़। अगर आपको नहीं अच्छा लगा हो तो कोई बात नहीं, बट अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और बच्चों में शेयर कीजिए, ठीक है। मिलते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें व्हाट्सएप, Instagram, telegram पे मैसेज कर सकते हो और कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो। कमेंट सेक्शन में हम सबके कमेंट्स का रिप्लाई देते हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आपकी जो कुछ क्वेरीज़ हैं, जो कुछ डाउट्स हैं वो हमें बताइए, ठीक है। बाकी सारे ऐप्स की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you.